हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Tata Power के शेयर के ऊपर। क्या दोस्तों अगला जो हफ्ता आने वाला है मार्केट का, उसमें Tata Power का शेयर तेज़ी कर कर दिखाएगा और जो दो सौ साठ रुपये का आंकड़ा है वो शेयर अब कब छुएगा, क्योंकि हायर लेवल से शेयर लगभग पच्चीस प्रतिशत से ज़्यादा करेक्ट होता हुआ देखने को मिल रहा है। क्या ये सही मौका है शेयर के अंदर खरीदारी करने का या फिर अभी वेट करना है, जानेंगे इस वीडियो में। और क्या होंगे तीस मई के टारगेट, बात सबकी करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर अपन बात कर ले इंडियन मार्केट्स की, तो इंडियन मार्केट्स में दो दिन तक लगातार एक अच्छी तेजी देखने को मिली है। दो दिन में निफ्टी लगभग दोस्तों चार सौ से साढ़े चार सौ पॉइंट्स की रिकवरी दिखा चुका है और एक बढ़िया तेजी आपको दो दिनों में मार्केट में आती हुई देखने को मिल रही है। Tata Power का शेयर दो सौ दस रुपये के आंकड़े से लगभग दो सौ चौबीस रुपये के आंकड़े पर आ गया है। काफ़ी अच्छा रिवर्सल Tata Power के शेयर में भी आता हुआ देखने को मिला। एंड अगर अपन बात कर ले फॉरेन मार्केट्स की भी, तो फॉरेन मार्केट्स फ्राइडे एंड में एक काफ़ी अच्छे पॉजिटिव नोट पर क्लोज होते हुए देखने को मिले। लगभग अट्ठानवे पॉइंट्स की तेज़ी में एसजीएक्स निफ्टी क्लोज हुआ है। तो डेफिनेटली एक फ्लैट ओपनिंग या फिर एक गैप अप ओपनिंग के चांसेस जो है वो मंडे के दिन मार्केट्स में काफ़ी ज़्यादा है। तो डेफिनेटली एक पॉजिटिव नोट पर जो ओपनिंग है Tata Power की वो मंडे के दिन डेफिनेट तौर पर हो सकती है। एंड वहीं अब अगर बात कर ले निफ्टी के एनर्जी इंडेक्स की, तो निफ्टी एनर्जी इंडेक्स के अंदर Tata Power का शेयर कामकाज करता है, उसके अंदर लगभग एक प्रतिशत की गिरावट आती हुई देखने को मिली। और इस गिरावट के चलते आप देख सकते हैं सारे लगभग एनर्जी स्टॉक्स जैसे आईओसी, रिलायंस, बीपीसीएल, ऐसे कई सारे स्टॉक्स आपको गिरते हुए देखने को मिले। But Tata Power and Adani Green ये दोनों शेयर एनर्जी इंडेक्स के अंदर आउट परफॉर्म करते हुए देखने को मिले। Tata Power जो था वो एनर्जी इंडेक्स का टॉप गेनर आता हुआ देखने को मिला है। सोलह मिलियंस की वॉल्यूम इस शेयर में दर्ज हुई है और डेफिनेटली Tata Power का जो शेयर अभी जिस लेवल पर कामकाज कर रहा है वो उसके एग्जैक्टली अपन बात करें तो सपोर्ट लेवल पर कामकाज कर रहा है। दो सौ पच्चीस रुपये का अच्छा सपोर्ट था, प्रीवियसली दो सौ पच्चीस भी तोड़ा, दो सौ बीस भी तोड़ा एंड then share दो सौ दस तक गया। तो अब ये जो तीनों लेवल है, आप इन तीनों लेवल को काफ़ी इंपॉर्टेंटली नोटिस कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कल के दिन ये शेयर टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का लेवल, मंडे के दिन की बात कर रहा हूँ, मंडे के दिन अगर टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का लेवल ये शेयर क्रॉस कर देगा और उसके ऊपर मान लीजिए क्लोजिंग भी आ गई, दो तीन रुपये ऊपर क्लोजिंग भी आ गई, तो डेफिनेटली वो क्लोजिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होगी Tata Power के शेयर के लिए। क्योंकि दोस्तों पिछली बार भी ये शेयर इसी लेवल से काफ़ी अच्छी रिकवरी किया था, टू ट्वेंटी सेवन के लेवल से टू फिफ्टी के लेवल्स पर गया एंड then वहाँ से गिरावट आती है 230 के लेवल से एंड then फिर 230 के लेवल से शेयर डायरेक्ट 300 के लेवल्स पर गया है। तो डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छा जोन है I think so इस लेवल पर आपको Tata power के शेयर में डेफिनेटली लॉन्ग पोजीशन बनानी चाहिए। एंड वहीं अगर बात कर ले स्टॉक के इंट्राडे के लेवल्स की, तो हमेशा की तरह इसने आज के दिन भी इंट्राडे के, फ्राइडे के दिन भी इंट्राडे के दिन एक लो लगाया। दो सौ पच्चीस रुपये सत्तर पैसे का ओपन था दोस्तों इसका, एंड लो लगता है दो सौ बाईस रुपये सत्तर पैसे का। तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक लो लगाता है एंड फिर लो से रिकवरी करता है। स्टॉक की ये फितरत बन चुकी है। अगर मान लीजिए मंडे के दिन ज़्यादा गैप अप हो जाता है, अगर मान लीजिए सौ डेढ़ सौ पॉइंट का गैप अप ओपन होता है, Tata power का शेयर दो सौ तीस रुपये के ऊपर ओपन, ओपन होता है, तो डेफिनेटली अगर आप इंट्राडे ट्रेडर है या फिर आप बाइंग करना चाहते हैं शेयर के अंदर, तो टू थर्टी के लेवल पर डेफिनेटली आप बाइंग ना करें। थोड़ा सा शेयर अगर नीचे आए 225, 224 के लेवल्स पर आए, तो डेफिनेट तौर पर आप इस स्टॉक के अंदर खरीदारी करके चल सकते हैं, क्योंकि ईवी एज अ स्पेस अभी तक भी दोस्तों आप कह सकते हैं इवॉल्व नहीं हुआ है मार्केट में। जब तक आप, मुझे लगता है कि तीन से पाँच सालों के अंदर डेफिनेटली ईवी का जो रोल आउट है वो प्ले होता हुआ देखने को मिलेगा। इसलिए लॉन्ग टर्म बेट आप Tata power को ले सकते हैं और लॉन्ग टर्म में मिनिमम टू मिनिमम 300 से आप, अ, कह सकते हैं कि साढ़े चार सौ रुपये तक का लेवल ये शेयर डेफिनेटली रीच कर सकता है। वहीं कंपनी ने इस बार डिविडेंड भी पेशकश की है, तो ऐसे ही अगर कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता जाएगा, डिविडेंड देता जाएगा, तो डेफिनेटली जो शेयर प्राइस है वो आने वाले दो से तीन सालों में 400 से 500 के रेंज में भी जा सकता है। वहीं अगर बात कर ले शेयर के बावन हफ्तों के आएगी, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है जो अभी बाइंग पोजीशन बनाना चाहते हैं। स्टॉक लगभग 25% नीचे कामकाज कर रहा है अपने 52 वीक हाई से। अगर आप 6 से 8 महीने का भी टाइम इस शेयर को देंगे तो मिनिमम टू मिनिमम ये 25% का जो आंकड़ा है, जो गिरावट में भी शेयर कामकाज कर रहा है अपने हाई से, वो minimum to minimum share cross करता हुआ देखने को मिलेगा। और यहाँ से अगर अपन बात करें तो within two to three weeks definitely जो 260 का जो लेवल है वो शेयर क्रॉस करता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी जिस लेवल पर शेयर मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा लेवल है और यहाँ से गिरावट के चांसेस जो है वो काफ़ी कम है। अगर अपन रिस्क रिवॉर्ड की बात करें तो मैक्स टू मैक्स शेयर दो सौ दस रुपये का लेवल छू सकता है, उससे ज़्यादा गिरावट I think so stock में नहीं आएगी। दो सौ दस, दो सौ अगर अपन बात करें तो बाइंग रेंज क्या होना चाहिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए, तो वो है 200 से, जी हाँ, 200 से 225। ये काफ़ी अच्छी बाइंग रेंज है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की। और अगर आपने हायर लेवल्स पर भी बाइंग करा है तो ये काफ़ी अच्छा लेवल है दोस्तों आपको एडजस्टिंग करने का, या फिर अपन का बात करें एवरेजिंग करने का, यहाँ से आपको काफ़ी अच्छा मौका मिल सकता है Tata power के शेयर में। और नियर टर्म में ये शेयर आपको 260 से 275 तक के टारगेट्स दिखा सकता है। वहीं अगर अपन बात करें तो लगातार दूसरे दिन काफ़ी अच्छा लॉन्ग बिल्डअप फ्यूचर्स में होता हुआ देखने को मिला है। लगभग 19 मिलियंस की वॉल्यूम तीस जनवरी, तीन, तीन, तीस जून के फ्यूचर्स में आती हुई देखने को मिली है। एंड अब अगर बात कर ले मेनली स्टॉक के रेजिस्टेंस की, तो ये तीनों रेजिस्टेंस आपको इंट्राडे ट्रेडर के तौर पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 226, 228, 230। तो मंडे के दिन हो सकता है शेयर एक रेंज में कामकाज करे। अगर मंडे के दिन 230 का जो लेवल है वो शेयर क्रॉस कर देगा तो इमीडिएट तौर पर 231 से 233 तक के टारगेट्स आपको Tata power के शेयर में आते हुए देखने को मिल सकते हैं। प्लस मंडे के दिन मुझे लगता है कि Tata power का शेयर आउट परफॉर्म इसलिए कर सकता है क्योंकि मार्केट तेजी में थे, तो एनर्जी इंडेक्स नेगेटिव में कामकाज कर रहा था और एनर्जी इंडेक्स नेगेटिव में कामकाज कर रहा था, उसके बावजूद Tata Power का शेयर पॉजिटिव में कामकाज किया। और हो सकता है मंडे के दिन एक काफ़ी अच्छा पुल बैक आपको एनर्जी इंडेक्स में आता हुआ देखने को मिले और उस पुल बैक के कारण डेफिनेटली Tata Power के शेयर को बेनिफिट होता हुआ देखने को मिलेगा और मंडे के दिन होप सो शेयर 232 से 235 की रेंज में क्लोज होता हुआ देखने को मिल सकता है। वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक के टारगेट्स की, तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, Sharekhan, ICICI securities and Sharekhan, इन तीनों ने अपने टारगेट्स रिवाइज करें। तो रेको प्राइस अगर अपन बात करें तो रेको प्राइस 245 से 315 का टारगेट दिया है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने 262 का टारगेट दिया है। उससे पहले शेयर खान ने एक और बार जब 273 का शेयर प्राइस था तब 315 का टारगेट दिया था। वहीं अब अगर बात कर ले प्राइस परफॉर्मेंस की, तो प्राइस परफॉर्मेंस दोस्तों अभी अगर अपन बात करें तो शॉर्ट टर्म में काफ़ी वीक है, बट डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में इसने अपने शेयर होल्डर्स को काफ़ी शानदार रिटर्न कमाए। और मेरी यही सलाह है कि इस शेयर को आप 6 से 8 महीने के लेकर छोड़ दीजिए, आपको डेफिनेट तौर पर 25 से 35% तक के रिटर्न्स आने वाले 6 से 8 महीने में Tata Power के शेयर में देखने को मिल सकते हैं। वॉल्यूम एनालिसिस की अगर बात करें तो वॉल्यूम अभी काफ़ी कम होती हुई देखने को मिली है, मात्र 2 करोड़ शेयर ट्रेड हुए और उसमें से भी लगभग 29 लाख के डिलीवरी लोग घर ले जाते हुए देखने को मिले। एंड शेयर होल्डिंग की अगर बात करें तो शेयर होल्डिंग जो पैटर्न है वो काफ़ी अच्छा डिस्ट्रीब्यूटेड है। आप देख सकते हैं 46% हिस्सा प्रमोटर्स ओन करते हैं एंड उसके बाद सेकंड मोस्ट स्टेक होल्डर है कंपनी के पब्लिक लगभग 26% एंड उसके बाद D I Is and F I S. F I Is की लगभग 11% की हिस्सेदारी और एफ I S हमेशा उन्हीं कंपनीज में पैसा इन्वेस्ट करते हैं जिनकी financial overview, long term perspective and आप कह सकते हैं कंपनी आपको फ्यूचर में कैसे रिटर्न कमा कर देगी, यही सब फॉलो करने के बाद एफ I S पैसा इन्वेस्ट करते हैं। और डेफिनेटली एफ I S ने काफ़ी अच्छी कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया है। वहीं अगर अपन बात करें कंपनी की मार्केट कैपिटल की तो 71,783 करोड़ की कंपनी की मार्केट कैपिटल है। ये तीनों शेयर्स काफ़ी अच्छे आउट परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल रहे हैं। Adani transmission, Adani power, Tata power, Adani power के तो वीडियो भी मैंने रिसेंटली बनाई थी, आप चेक कर सकते हैं। डेफिनेटली काफ़ी अच्छा शेयर Tata Power. एंड अब फाइनली स्टॉक के अगर चार्ट्स की बात करें तो आप देख सकते हैं 6 मंथ्स के चार्ट्स मैंने खोले और आप देख सकते हैं दोस्तों लगभग, अ, अपन दिसंबर की अगर बात, बात करें तो 2021 दिसंबर में शेयर का प्राइस था लगभग 220 और ये प्राइस लगभग दोस्तों फेब में गया 260 एंड then गिरावट आई और गिरावट आई लगभग दोस्तों 215 तक एंड वहां से एक काफ़ी तगड़ा पुल बैक Tata Power के शेयर में आता हुआ देखने को मिला और ये 220 का शेयर लगभग जा गया 300 तक। एंड then फिर अपन कह सकते हैं कि मार्केट में फॉल आया रशिया यूक्रेन का। अब इधर रशिया यूक्रेन की मामला सॉर्ट आउट हुआ, वैसे ही मार्केट में तेजी आई एंड उसके बाद आप देख सकते हैं काफ़ी तगड़ी गिरावट आती हुई देखने को मिली इन्फ्लेशन की वजह से। एंड अभी शेयर लगभग आपको आप कह सकते हैं कि 210 रुपीज़।
जी हाँ, टू हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ से रिवर्स आता हुआ देखने को मिल रहा है। रिवर्सल तब मालूम पड़ेगा जब ये शेयर टू फोर्टी के ऊपर क्लोज हो जाएगा। टू फोर्टी के ऊपर क्लोज हो गया तो डेफिनेटली शेयर एक रिवर्सल का मूव दे रहा है and then two sixty, two eighty and three hundred will be on cards और आपको एक V shape recovery Tata power के शेयर में देखने को मिल जाएगी। एंड फाइनली अब स्टॉक के अगर इंट्राडे के लेवल्स की मैं बात कर लूँ तो इंट्राडे पर पर्सपेक्टिव से आपको दो सौ इक्कीस से दो सौ तेईस रुपये की रेंज में Tata Power के शेयर को बाय करना है और मुझे लगता है कि ये शेयर आपको मंडे के दिन टू थर्टी रुपीज़ का मिनिमम टारगेट देता हुआ देखने को मिल सकता है। तो बाइंग की सलाह होगी Tata Power के शेयर के अंदर और टू थर्टी रुपीज़ तक का टारगेट आपको Tata Power के शेयर में मंडे के दिन देखने को मिल सकता है। अब न्यूज़ की भी अगर बात कर ले तो दोस्तों न्यूज़ इन न्यूज़ में भी था ये शेयर Tata Power और वो न्यूज़ क्या थी आप देख सकते हैं। Renewable energy arm of Tata Power plays announce the commissioning of hundred megawatt solar project of Maharashtra state electricity. तो Tata Power ने महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी के करार साथ करार किया है हंड्रेड मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट को कमीशन करने वाले Tata Power। तो एक खबर भी काफ़ी अच्छी है, तो हो सकता है मंडे को काफ़ी अच्छे आपको एक्शन में आता हुआ देखने को मिले Tata Power का शेयर और एक बढ़िया तेजी Tata Power के शेयर में आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा दोस्तों। Thank you friends watching this video.